आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
Hello friends, welcome to Doubtnut. हमारा क्वेश्चन दे रखा है कि जड़ के दो सामान्य कार्य लिखिए, क्या जड़ नया पौधा बना लेती है? तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। ठीक है, तो जड़ के सामान्य कार्य क्या है कि जो जड़ रहती है यह क्या करती है, यह जो पौधा रहता है उस पौधे को यांत्रिक सहारा प्रदान करती है, यांत्रिक सहारा प्रदान करती है। और क्या करती है, जो जड़ रहती है वह पौधे के लिए जल एवं जो खनिज लवण रहते हैं, क्या रखते हैं, जल तथा जो खनिज लवण रहते हैं उनका अवशोषण करती है। ठीक है, तो यह क्या हो गए, यह हो गए जो जड़ है उसके सामान्य कार्य। इसके अलावा जो पौधों की जो जड़ें रहती है वह पर्यावरण के लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक रहती है। ठीक है, जो जड़ रहती है वह क्या करती है, वह मिट्टी को बांधे रखती है जिससे मृदा अपरदन कम होता है। ठीक है, जो जड़ें रहती है वह क्या करती है, वह मिट्टी को बांधे रखती है। ठीक है, अब हमसे पूछा गया है कि क्या जड़ नया पौधा बना सकती है, तो हाँ, जो जड़ रहती है वह जड़ नया पौधा, जो जड़ें रहती है वह नया पौधा, नया पौधा बना सकती है। ठीक है, जो जड़ें रहती है वह क्या करती है, वह नया पौधा बना सकती है। ठीक है, और जो एक पौधा रहता है उसका नाम है पॉपुलस एंड डाहलिया। क्या होता है, पॉपुलस तथा जो डाहलिया पौधा होता है उनके पौधों की जो जड़ें रहती है, ठीक है, उनकी जो नोक पर क्या रहती है कि जो एपिकल मेरिस्टेम टिश्यू होता है, ठीक है, तथा जो पॉपुलस रहती है उसकी जो लंबी जड़ें होती है, ठीक है, और जो डहलिया रहती है इसकी जो जड़ रहती है वह कैसी रहती है, वह कंदमूल होती है। ठीक है, तो जो मेरिस्टेमिक टिश्यू होते हैं वह सेल में सक्रिय रूप से विभाजित हो जाते हैं तथा नया पौधा बन जाता है। ठीक है, तो हमारा जो उत्तर है वह यही समाप्त होता है, जड़ के दो कार्य और क्या जड़ नया पौधा बना लेती है। तो उत्तर यहीं समाप्त है। आशा है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।